Hello and welcome to my YouTube channel. तो आज हम positive और negative values of wildlife को पढ़ रहे हैं। wildlife unit से जुड़ी और वीडियोस को देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, आप वहां पर जा कर के सारी वीडियोस को एक साथ देख सकते हैं। तो फर्स्ट है इसमें positive values, इकोलॉजिकल बैलेंस। इसमें फर्स्ट हेडिंग है वन्य जीव खाद्य श्रृंखला के रूप में पर्यावरण में पारिस्थितिकी संतुलन बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। सेकंड है इसमें जीन बैंक। वन्य जीव कृषि, पशुपालन और मत्स्य पालन में उन्नत किस्मों के प्रजनन के लिए जीन बैंक के रूप में कार्य करते हैं। थर्ड है इसमें प्लांट प्रोपेगेशन। कुछ पौधों में वन्य जीव जैसे पक्षियों, कीड़े आदि के द्वारा पॉलिनेशन होता है जो प्लांट प्रोपेगेशन के लिए महत्वपूर्ण है। फोर्थ है इसमें साइंटिफिक इम्पोर्टेंस, रिसर्च पर्पस और एनाटॉमी, फिजियोलॉजी, इकोलॉजी आदि की स्टडी में भी wildlife महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। फिफ्थ है इसमें एक्सपेरिमेंटल एनिमल्स। कई प्रकार के वन्य जीवों को प्रयोगशालाओं में एक्सपेरिमेंटल पर्पस में भी यूज़ किया जाता है। और सिक्स्थ है इसमें इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस, यानी कि वन्य जीव कई प्रकार से उपयोगी होते हैं, इनसे मांस, खाल, बाल, पंख, शहद आदि प्राप्त किए जाते हैं। तो इसके बाद अब नेक्स्ट हेडिंग आती है negative values. तो इसमें फर्स्ट है डैमेज टू ह्यूमन प्रॉपर्टीज़। वन्यजीव हमारे लिए आवश्यक हैं, लेकिन कभी-कभी ये वन्यजीव जंगलों से कृषि भूमि में आकर फसलों को नुकसान पहुंचाते हैं। इसके साथ ही मानवों की संपत्ति जैसे कि वाहन आदि को भी ये नुकसान पहुंचाते हैं। सेकंड इसमें इम्पैक्ट ऑफ ह्यूमन हेल्थ। कुछ वन्यजीव ऐसे होते हैं जो मानव के लिए बहुत खतरनाक होते हैं, यानी जिनसे मानव को जान का खतरा होता है। इसके लिए इसके साथ ही ये वन्यजीव कई प्रकार से ह्यूमन में इन्फेक्शन जैसी बीमारियों के लिए भी उत्तरदायी होते हैं। थर्ड है इसमें human impact of animal health. Human health की तरह ही वन्यजीव अन्य जीवों के संपर्क में आकर इन्फेक्शन तथा कन्य, कई अन्य बीमारियों को फैलाने के लिए उत्तरदायी होते हैं। So thank you friends, I hope कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।